आज का दिन ये हुवाने बेनाया है, हम उसमे आनंदिको आनंदिको प्रभु को मही मा मिले, चाहे हो मेरा प्रमाद, वो पठे में सुचु जरे इसी का द्याद, आज का दिन ये हुवाने बेनाया है, हम उसमे आनंदिको आनंदिको आज का दिन ये हुवाने बेनाया है, हम उसमे आनंदिको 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 अभी ब्रदर शास्त्री फिलिप आके हमको संदेश वजन से संदेश देंगे प्रभु ने एक बार और हम सब को ऐसा धन्य मौका दिया उसके लिए मैं प्रभु का शुक्र गुजार हूँ एक विशेश बात याद दिलाना चाहता हूँ मेरे हिसाब से इस हिंदी सभा में ये मेरा पचास्वा संदेश है पचास्वा संदेश या जब पचास कंप्लीट करते हैं तब उसको गोल्डन जुबली कहा जाता है पचास को सिल्वर, पचास को गोल्डन, पिचतर को प्लाटिनम और सौ को डाइमन जुबली कहा जाता है पचास को लोग बहुत महत्व देते हैं इसलिए उसको गोल्डन जुबली कहा जाता है मैंने सूचा कि हम यदि प्रभु ने हमको एक साथ इस तरह से बैठ कर पचास संदेश सुनने का मौका दिया है तो पचासमें संदेश में ऐसी प्रभु के वचन से ऐसी कोई मुख्य बात, ऐसी कोई महत्वपूर्ण बात आपके सामने पेश करना जरूरी है जो मेरे और आपके जीवन को बहुत अधिक स्पर्श करती है और इसलिए आज एक बहुत ही महत्वपूर्ण बिशे के बारे में मैं आपको बताना चाहता हूँ बिशे का टैटल या नाम सुनके एकदम से डर ना जाएं मैं उसको बहुत ही सरल शब्दों में आपको सबको समझाने की कोशिश करूँगा विशे है विश्वास के द्वारा धर्मी ठहराया जाना जस्टिफिकेशन बाइ फेथ प्रभू के वचन में जो सेकड़ों उपदेश दिये हुए हैं उनमें सबसे महत्वपूर्ण एक उपदेश है विश्वास के द्वारा धर्मी ठहराया जाना क्या है इसका मतलब? विश्वास से धर्मी ठहराया जाने का क्या मतलब है? पहले प्रभू के वचन से ही एक या दो हिस्से मैं आपको पढ़के सुनाना चाहता हूँ प्रभू के वचन से रोमियो नामक पुस्तक तीसरे अध्याय के तेईस्वे पद को आज सबसे पहले मैं आपके सामने पढ़ना चाहता हूँ जिनके पास हैं बाइबल है वो लोग निकालने बाकी लोग सुन ले मैं इसलिए आपको पढ़के सुना रहा हूँ रोमियों की पत्री तीसरे अध्याय के तेईस्वे पद में हम पढ़ते हैं सब ने पाप किया है इस दुनिया के सब लोगों के बारे में मेरे बारे में आपके बारे में जो आज से हजारों साल पहले पैदा हुए थे और यदि प्रभु ईशु के आने में देर है प्रभु दुबारा आने वाले हैं आएंगे आने में देर करते हैं तो जो आने वाले दिनों में पैदा होंगे उन सब के बारे में ये प्रबू का वचन है मैं अपना वचन नहीं सुना रहा है प्रबू का वचन पढ़कर सुना रहा हूँ वहा लिखा हुआ है कि सब ने पाप किया है और सब के सब प्रबू की महिमा से दूर है उससे वंचित है इसका क्या मतलब है मतलब यह है कि इस संसार में जिसने भी जन्म लिया है वो सब पापी है ये चूंकि मेरा पचासवा संदेश है तो इसलिए मैं कम से कम ये कह सकता हूँ कि मैंने कम से कम पचास बार ये बात बताई है इस सभा में कि बच्चे को जूट बोलना नहीं सिखाना पड़ता गलत काम क करना नहीं सिखाना पड़ता जगडा करना नहीं सिखाना पड़ता दूसरों से इरश्या करना नहीं सिखाना पड़ता नहीं सिखाना चाहिए लेकिन इन सब के बावजोद बच्चा यूट बोलता है जगडा करता है दूसरों से इरश्या करता है क्यों इसलिए कि मेरे और कि अंदर जो स्वभाव है वो स्वभाव वो बच्चा बदल नहीं सकता है करेला हम सब बहुत पसंद करते हैं मुझे तो भर्मा करेला और फ्राई किया हुआ करेला बहुत पसंद है लेकिन करेला कभी मीठा भी होता है क्या? नहीं उसका स्वभाव है कि वो कड़वा है और वो कड़वा ही रहेगा करेले को बीज से लेकर मान लीजे जब आप पानी डालते हैं तो शक्कर मिला हुआ पानी दें तो उस पर जो करेला लगेगा वो मीठा हो जाएगा क्या? नहीं उसका स्वभाव है कड़वापन और जब तक वो स्वभाव नहीं बदलेगा तब तक करेला कड़वा ही रहेगा उसी तरह से मैं और आप हमारे बच्चे जब पैदा होते हैं तो पाप स्वभाव को लेकर पैदा होते हैं और इस कारण उनके जीवन में चाहे उनको कितनी भी अच्छी शुच्छा दो वो सिर्फ पाप करते हैं और इसी लिए प्रभू के वचन में लिखा हुआ है कि साब ने पाप किया है और उस पाप के कारण प्रभू की महिमा से पवित्रता से दूर है उससे वंचित है प्रभू हमको छमा कर सकते हैं क्या छमा कर सकते हैं एक बच्चा जब गलत काम करता है और पकड़ा जाता है तो कई बार माबा पूछते हैं देख अभी एक मौका है तेरे सामने अभी सच बोल दो और सच बोल दो तो मैं तुझे इस बार छोड़ दूँगा लेकिन तुने सच नहीं बोला तो मैं सच जानता हूँ और इसलिए सजा दूँगा मैंने दो बच्चे पाले हैं दो बहुती एक्टिव और सक्री बच्चे मैंने उनसे पचासों बार ये बात कही है देखो इदर आओ डैड़ी के सामने खड़े हो जाओ और मैं बड़े आराम से अपने शर्ट बगरा को मोड़ कर बेंत की छड़ी लेकर या तार का एक टुकड़ा लेकर उनसे पूछता था कि अब बताओ तुमने किया है या नहीं किया है सेच बताओगे तो मैं छोड़ दूँगा ऐसा एक पिता को ये करने की इजाज़त है क्या बिल्कुल है क्यों इसलिए कि उसका बेटा है या उसकी बेटी है और पिता को मालूम है कि बेटे या बेटी से कैसा विवहार करना है तो मान लीजे बेटा आकर कहता है कि हाँ डैडी आपने दो टौफी दी थी और मुझसे कहा था कि टौफी के डबे पर हाथ मत लगाना लेकिन आपके जाने के बाद मैंने उसमें से दो टौफी और निकाल ली ठीक है पिता जी क्या कहते हैं इस बार तुमने सच बोला इसलिए मैं तुमको छोड़ रहा हूं आइंदा ऐसा मत करना होता है के परिवारों में बिलकुल होता है कम से कम मेरी फैमिली में तो मैं बच्चे जब अपनी गलती मान लेते थे तो मैं बच्चों को कम से कम एक मौका देता था सुधरने का कभी कभी दो मौके भी दे देता था और बहुत जरूरी हुआ तो तीन मौके भी दे देता था लेकिन तीन मौके के बाद फिर वो छड़ी उनके आसन पर जम के चलती थी या hunter का टुकड़ा चलता था तो उससे बच्चे बिलकुल एक दम से शुद्ध हो जाते थे ठीक है अच्छे लेकिन एक बात बताईए कि जब बच्चा आकर अपनी गलती मान लेता है कि डैडी मैंने गलती की आपकी आग्या का उलंगन किया तो मैं बच्चे से बोलता हूँ ठीक है इस बार मैंने तुमको माफ किया क्या मैं ये बोलता हूँ कि तुमने कोई गलती नहीं की नहीं नहीं माफी का मतलब ये नहीं है कि कोई गलती नहीं की माफी का मतलब है कि गलती की है तुमने गलती की है मेरे सामने मेरे प्रिये बच्चे तू अपरादी है लेकिन तेरा पिता होने के कारण मैंने तुझे सच बोलने के कारण इस बार शमा कर दिया है दोनों में फरक जरा ध्यान से मन में रखें मैंने तुझे शमा कर दिया है बोलने में और तूने कोई गलती नहीं की इन दोने में बहुत फरक है जिसने गलती की है उससे कोई पिता कैसे बोल सकता है कि तूने कोई गलती नहीं की है ये बात मन में रखें दूसरी बात मान लीजे कि दो बच्चों में आपके दो बच्चे हैं ये चार बच्चे हैं उनमें आपस में जगड़ा होता है और आप घर आते हैं बच्चे आपके सामने रोते गाते हुए आते हैं आप दोनों तीनों चारों बच्चों को अपने सामने खड़ा करते हैं और पहले से बोलते हैं अब तुम बोलो तुम बोलो और जब बच्चे बोलते हैं तो पिताजी को मालूम पड़ जाता है उनके हाव भाव से के गलती किस ने की है और उसके बाद जब चारों बोल लेते हैं तो फादर कहते के अच्छा मुझसे जूट बोल रहे हो अब सच ना पड़ेगा तो आप जाके वो बैत उसकी जगह से खेंच लेते हैं या मेरे परिवार में हो तो आपने उदर खील पर जो हंटर टांगा है उसको लेकर बच्चों के सामने बैठ जाते हैं अब सेकंड राउंड बोलो सच बोलो तो पहला वाला बोलता है कि डाड़ी मुझे माफ कर दीजे गलती मेरी थी दूसरा बोलता है डाड़ी माफ कर दीजे गलती मेरी भी थी तीसरा वाला बोलता है डाड़ी गलती मेरी भी थी मुझे माफ कर दीजे चौथा बच्चा बोलता है डाड़ी मैंने कुछ नहीं किया आप इन तीनों से पूछ लीजिए तो डाड़ी उस हंट्र को हाथ में लेते हुए तुम तीनों बताओ ये चौथा जो बोल रहा है ये सही है ये गलत है तो तीनों बोलते हैं डाड़ी उसने कुछ नहीं किया जो किया था वो हम तीनों ने किया था उसने कुछ नहीं किया डाड़ी का क्या जवाब होता है एक नहीं पिता का क्या जवाब होता है अच्छा ये पहली बार तुम तीनों ने गलती की है इसलिए तुम तीनों को मैं माफ कर देता हूँ चौथे बच्चे से क्या बोलेंगे चौथे ने कोई गलती नहीं की है इसलिए चौथे से बोलेंगे तू ने गलती नहीं की है तू निर्दोश है दोनों में फरक समझ में आया तीन लोग दोशी थे उनको ठ्षमा कर दिया गया है चौथा निर्दोश था और पिता उसको निर्दोश गोशित करता है एक व्यक्ति को निर्दोश गोशित करने को प्रभु के वचन में उसके लिए जो शब्द यूस किया गया है वो है धर्मी ठहराया जाना आज मैं आपके सामने प्रभु के वचिन का एक बहुत ही महतवपूर्ण उपदेश प्रस्तुत करना चाहता हूं और वो यह है कि सनातन प्रभु के सामने मैं और आप जब खड़े होते हैं प्रभु हमको छमा कर सकते हैं क्या बिलकुल कर सकते हैं सर्वे सर्वा छ्षमा कर सकते हैं करते हैं क्या जी हां करते हैं छ्षमा करने के लिए उन्होंने कोई रास्ता खुला है कि जी हां प्रभु ईश्यू के द्वारा उन्होंने एक रास्ता खुला है लेकिन वो सर्वे सर्वा सर्वेश्वर मुझे आपको छमा देने के साथ साथ ये घोशना कर सकते हैं क्या कि ये व्यक्ति निर्दोश है इसने कभी कोई गलती नहीं की है नहीं जिसने गलती की है उसको छमा दिया किया जा सकता है उसको निर्दोश नहीं घोशित किया जा सकता लेकिन सरवेश्वर प्रभू की इच्छा है कि जब वो एक व्यक्ति को च्छमा प्रदान करते हैं और च्छमा प्रदान करके जब वे उसको अपनी संतान बना लेते हैं तो प्रभू की ये भी इच्छा है कि हमको एकदम से निर्दोश घोशित करें हमको एकदम से धर्मी घोशित करें उसके लिए प्रभू ने एक रास्ता खुला है उस रास्ते के बारे में मैंने तेईस्वे पद पड़ा था इसी के आगे तीस्वे पद में एक पोर्शन हम देखते हैं विश्वास के द्वारा धर्मी ठहराएंगे क्या मतलब इसका मतलब यह है कि जिसने प्रभू ईश्व को मुक्तिदाता के रूप में ग्रहन किया है प्रभू ना केवल उसको पाप से छमा देते हैं ना केवल उसको अपनी संतान बना लेते हैं ना केवल उसको एक नया जीवन देते हैं बलकि उसको धर्मी भी ठरा देते हैं ऐसा कैसे हो सकता है जो पापी है उसको पापी ठराना जरूरी है उसको कोई व्यक्ति धर्मी नहीं ठरा सकता है लेकिन प्रभु ऐसा करते हैं और उसका रास्ता फिर से इसी पुस्तक के पांच्वे अध्याय के पहले पद में हम देखते हैं जब हम विश्वास से धर्मिठ रहे ऐसा कैसे हो गया ऐसा प्रभू कैसे करते है और इसकी क्या जरूरत है जरूरत इसलिए है कि एक बार प्रभू के सामने जाकर अपने घोर अपरादों और पापों से छमा प्राप्त करने के बाद जब भी हम प्रभू के समक्ष जाकर खड़े होते हैं तो हमारा मन हमको बार बार याद दिलाता है कि हम पापी थे अपरादी थे और इस तरह से जब प्रभू ने हमको छमा दी है जब हमारा मन बार बार हमको ये बातियात दिलाता है तो प्रभू के सामने खड़े होकर प्रभू की संतान होते हुई भी हमारे मन में तमाम तरह के डर तमाम तरह की हीन भावना और अपराद बोद आता है जिसके कारण प्रबु हमसे जो चाहते हैं पूरी तरह से नहीं कर पाते हैं आपने जीवन में इस तरह का कोई मौका देखा है क्या जब एक लेक्ति की गलती छ्मा कर दी गई लेकिन इसके बावजूदो डर के मारे जिसने छ्मा किया है उसके सामने डरते हुए संकुचाते हुए हिचकते हुए खड़े होता है जी मैंने तो बहुत देखे हैं मैं जीवन बरे का ध्यापक रहा और अध्यापकों को तो एक दिन में पचास से लेकर धाई सो बच्चों से वियवहार करना पड़ता है मैं जब शाले या स्कूली शिट्षा में था तब एक दिन मुझे ओसत दो सो से तीन सो बच्चों से डील करना पड़ता था कोई कॉपी नहीं लाया कोई हमवर्क करके नहीं लाया किसी ने प्रैक्टिकल की फाइल में जो कुछ लिखना था वो नहीं लिखा किसी को लिखना ये था वो लिखके लिए आया फिजिक्स की फाइल लानी थी केमिस्ट्री के लिए आया या फाइल ही भूल आया गल्ती करते हैं मैं एक बहुत इसने ही अध्यापक था और बच्चों से पहले से मैंने बोल रखा था कि देखो गल्ती सबसे होती है आकर बता दोगे तो तुमको छमा कर देंगे जिससे के आएंदा तुम ये ना करो तो कई बार ज़्यादा तर मौकों पर बच्चे आकर बोल देते थे सराज ये गल्ती हो गई कौपी नहीं लाए या कौपी में लिख नहीं पाए तो जब उनसे बोल दिया जाता है कि बेटा तुमको आज हमने माफ कर दिया आएंदा ऐसी गल्ती मत करना तो उनको बहुत खुशी होती थी लेकिन इसके बावजूद जब वो लोग प्रैक्टिकल के लिए लैब में जाते थे तो मुझसे अपना चेहरा बचाने की छुपाने की कोशिश करते थे मैं क्यों जानता था इसलिए कि मैं भी तो किसी जमाने में विद्यार थी था मैंने भी गल्ती की है मेरे भी अच्छे अध्यापकों ने मुझे ठ्छमा प्रदान किया था तो जब बच्चे इस तरह से गल्ती के बाद ठ्छमा प्राप्त करने के बावजूद मेरे सामने दबे, सहमे हिच किचाते हुए खड़े होते हैं तो अक्सर मैं उनके कंधे पर हाथ मार के बोलता था देखो राजेश, आनंद, बेटे मैंने तुमको माफ कर दिया है और अब मैं तुमको एक अपरादी के रूप में नहीं देख रहा तुम हिम्मत के साथ जाके अपना प्रैक्टिकल करो तो बच्चों को बड़ी हिम्मत हो जाती है मैं उसको निर्दोष तो घोषित नहीं कर सकता है क्योंकि उसने गलती की है लेकिन मैं उसको माफी दे सकता हूँ और उसको ये भी बता सकता हूँ कि अब मैं उसको याद नहीं रखूँगा वो गलती जो तुमने की है वो तुमारे अगेंस्ट मैं गिंती में नहीं रखूंगा मैंने छोड़ दिया है मेरे बेटे मेरी बीटिया अब तुम हिम्मत के साथ काम करो यदि एक सांसायरिक टीचर की अस्तिती है तो मैं और आप सर्वे सर्वा सर्वे शक्तिमान प्रभू के समक्ष जब खड़े होते हैं और जब प्रभू ईशु के द्वारा पाप की ठुमा शाश्वत जीवन और एक नया जीवन पालेते हैं नव जीवन पालेते हैं इसके बावजूद जब हम प्रभू के समक्ष खड़े होते हैं तब इस बात की संभावना है कि प्रभू के सामने बहुत ही जादा हिच की चाते हुए दर के साथ खड़े हो जबकि प्रभू चाते हैं कि जिनको प्रभू ने प्रभू ईशु के सूली पर के बलिदान के द्वारा नया जीवन दिया है वे उनके सामने जब खड़े हो तो हिमत के साथ खड़े हो और उसके लिये प्रभू एक कार्य करते हैं और वो कार्य है प्रभू ये भी डिकलेयर कर देते हैं कि तु धर्मी है, ऐसा कैसे करते हैं प्रभू क्या करते हैं इसको हम आगे और भी डीटियल में देखेंगे पहला कुरिंधियों उसके ग्यारवे अध्याई को जब हम पढ़ते हैं इसी के बाद की पुस्तक है और प्रभु ने मदद की तो हम डीटेल में इन चीजों का फिर से अध्यान करेंगे वहां हम देखते हैं कि जब एक व्यक्ति प्रभु इशु को मुक्तिदाता के रूप में ग्रहन करता है तब प्रभु हमको प्रभु इशु के साथ हमेशा हमेशा के लिए जोड देते हैं आप कहेंगे कि मुझे तो कुछ नहीं दिखता देखिए दो व्यक्तियों को एक दूसरे से कई तरीके से जोड़ा जाता है हर चीज हम समझ नहीं सकते लेकिन इसके कुछ हुदाहरं दू तेलिविजिन पर अक्सर एक अड़िटाइस्मेंट आता है काश्मीर हो या कन्या कुमारी गुजरात हो या बंगाल हम सब भारतिय एक है कुछ तो है जिसने हम सब को एक कर दिया है उसका मतलब ये नहीं है कि सारे हिंदुस्तान में एक ही व्यक्ति है जी हम हिंदुस्तान में एक सो तीस करोड येक्ति हैं लेकिन कुछ तो है जिसने हम सब को एक कर दिया है उसी तरह से कई बार कहा जाता है मिया बीबी अरे वो तो एक है हम जानते हैं कि उस घर में जाएं तो एक येक्ति नहीं दो अलग-अलग येक्ति दिखाई देते हैं इसके बावजूद ये कहा जाता है कि मिया बीबी एक है बहुत से अलग-अलग तरीके हैं एक से अधिक येक्तियों को एक दूसरे से जोडने के जब हम प्रभू ईशू को मुक्तिदाता के रूप में ग्रहन करते हैं तब प्रभू अधुत तरीके से हमको लेकर प्रभू ईशू के साथ जोड देते हैं जिससे कि आगे जब सर्वे सर्वा जब हमको देखते हैं तब हमको एक यक्ती के रूप में नहीं लेकिन प्रभू ईशू के शरीर से जुड़े हुए एक यक्ती के रूप में देखते हैं आज से 55 से अधिक साल पहले जब मैंने प्रभू ईशू को अपने मुक्तिदाता के रूप में ग्रहन किया उस समय प्रभू ने ना केवल मुझे ठ्षमा किया मुझे लेकर प्रभू ईशु के शरीर के साथ जोड़ दिया जिससे की अब प्रभू मुझे पर द्रिश्टे डालते हैं तो प्रभू ईशु के द्वारा मुझे देखते हैं और जब प्रभु इशो के द्वारा मुझे देखते हैं तो प्रभु चूंकी निश्पाप है इसलिए मुझे निश्पाप देखा जाता है प्रभु चूंकी निश्कलंग है मुझे निश्कलंग व्यक्ति के रूप में देखा जाता है प्रभु चूंकी धर्मी है इसलिए हम प्रबु के समक्ष खड़े होते हैं तो इस confidence के साथ इस हिम्मत के साथ हमको प्रबु के सामने जाकर अपने आपको प्रस्तुत करना है कि प्रबु मैं पापी मनुष्था आपने मुझे ना केवल ख्रमा किया बेलकि अपने पुत्र प्रबु ईशु के साथ जोड़कर एक बेशरीर कर दिया और इस कारएंट मैं आप के सामने प्रबु ईशु के प्रबु ईशु में पूरी तरह से चुपा हुआ खड़ा हूं और आप जिस आप से प्रबु को निश्पाप और धर्मी के रूप में देखते हैं है प्रबु आज आप मुझे भी उसी तरह से देख इसलिए मैं आपका शुक्र गुजार हूँ, यह विश्वास से धर्मी ठहराये जाने का मतलब, लेकिन इसके साथ-साथ एक चीज और जानना जरूरी है, जब प्रभु हमको कुछ देते हैं, तो उसके साथ-साथ एक बड़ी जिम्मेदारी भी जोड़ दी जाती है, आप जानते हैं, जब आपका बच्चा दो साल का, या तीन साल का होता है, या इवन पांच साल का होता है, तो आप कहीं जाते हैं, तो घर की चावी उसके हाथ में दे के नहीं जाते हैं, अलमारी की चावी उसके हाथ में दे के नहीं जाते हैं, लेकिन जब बच्चा बड़ा हो जाता है तब आप चाबी की एक कौपी ही उसको दे देते हैं हम तो ताला लगा के जाएंगे तू जब आएगा तब खोल के अंदर आ जाना क्यों इसलिए कि अब वो अपने जीवन में मेच्चूर हो गया है परिपक्क हो गया है और परिपक्क होने के कारण उसके उपर जिम्मेदारी आ गई है और माबाप उससे ये एकस्पेक्ट करते हैं ये उम्मेद करते हैं कि वो एक मेच्चूर गयक्ती के रूप में यवहार करेगा जब बच्चा और बड़ा हो जाएगा जब वो अपने पैर पर खड़ा हो जाएगा तब तो वो आपकी जिम्मेदारी भी अपने हाथ में ले लेगा इसलिए कि अब वो पढ़ लिखी गया है अब उसके पास नौकरी हो गई है अब उसके पास बहुत अच्छे आम दिनी हो गई है एक्जैक्ली इसी तरह से जब प्रभू विश्वास के द्वारा मुझे और आपको नए जीवन देते हैं और प्रभू ईश्व के साथ एक जुट कर देते हैं एक शरीर कर देते हैं और आप प्रभू हमको पापी के रूप में नहीं धर्मे के रूप में देखते हैं तो उसके साथ साथ प्रभू हमको एक जिम्मेदारी भी देते हैं और वो जिम्मेदारी ये है कि मेरे और आपके प्रती दिन के जीवन में इस बात को हम याद रखें कि हम सामान्य व्यक्ती नहीं है हम अब प्रभू ईशु के साथ एक जुट किये हुए लोग हैं और इसलिए हमारा व्यवहार वैसा ही होना चाहिए जैसे प्रभू ईशु का व्यवहार है आप कहेंगे शास्त्री सर ये हो सकता है क्या देखिए हम नश्वर हैं हम पापी हैं और पाप का स्वभाव इस नश्वर शरीर में तब तक है जबते कि नेश्वर शरीर बदल नहीं जाएगा लेकिन इसके बावजूत प्रभू हम से यह उम्मीद करते हैं कि प्रति दिन प्रभू हमको जो आत्मिक ताकत देते हैं पवित्र आत्मा जो आत्मिक ताकत देते हैं उस आत्मिक ताकत पर आश्रित होकर हम हर दिन पवित्र जीवन बिताएं हमारा सोचना पवित्र हो हमारी बोली पवित्र हो हमारे कर्म पवित्र हो प्रभू हमसे ये उम्मीद करते हैं एक बात बताईए आप यदि किसी बड़ी सभा में जाते हैं उस सभा में एक से एक बड़े लोग लेक्चर देने के लिए आएं हैं कोई आर्मे का कर्नल है तो वो बाकाइद आपने सूट बूट में आया है और उसकी चाल देखते ही आपको समझ में आ जाता है कि ये तो आर्मे का अफसर है दूसरा डॉक्टर है वो आता है तो उसके परिश्कृत यवहार से ही आपको पता चल जाता है कि डॉक्टर है इस तरह से अलग अलग पेशे के लोग स्टेज पर आकर बैठते हैं उसके बीच में एक आदमी जिसके बारे में आपको बताया गया है कि बहुत बड़ी हस्ती है वो सिर्फ लुंगी बन्यान पहन के वहाँ आकर बैठे पान चबाता रहे इदर उदर थूपता रहे आपको कैसा लगेगा यदि मैं उस स्टेज का संचालक हूँ तो वहाँ पे जो सेक्यूरिटी लगी हुई है उनसे कहेंगी कि इन सज्जन को बाईजत यहां से ले जाओ उनसे बोलो कि धंग के कपड़े पहनो और मुँ में जो पान है उसे थूखके कुला करके बाल कंगी करके यहां आके धंग से बैठो क्यों जब एक बहुत बड़ी सभा हो रही है तो उस सभा में जो लोग सबके समक्ष आकर बैठे हैं उनके साम उनको यह जिम्मेदरी भी दी जाती है उनकी जिम्मेदरी है कि वे ऐसा वियवहार करें जो उतनी बड़ी सभा में स्टेज पर बैठे लोगों से जो जिस वियवहार की उम्मीद की जाती है ये एक छोटा सा उदाहरंड है इस दुनिया के लोग जब आप दुनिया में समाज में उतर जाते हैं आपका जीवन देखने के बाद वो लोग इस बात को समझ जाते हैं कि आप प्रभू की संतान है आपको प्रभू ने नया जीवन दिया है और इस कारण आप जब मुझ खोलते हैं तो वो आप से एक खास प्रकार के ही बात्चित की उम्मीद करेंगे वो लोग कैसे भी बात करें लेकिन वो आप से कभी उम्मीद नहीं करेंगे प्रयोग करेंगे वो लोग हो सकता है तमाम तरह के काम करें आप से उम्मीद नहीं करेंगे कि आप उस तरह के करम करें मुझे याद है आज से कुछ साल पहले यहाँ से सवा सो किलोमेटर दूर एक जगर मैं प्राइवेट कॉलेज में तीन साल के लिए अध्यापक की नौकरी करता था मुझे इस समाज के बारे में कुछ नहीं मालूम था ना तो मैं भाषा ठीक से जानता था ना इस समाज के एक बात मैंने नोट किया कि दो पहर को खाने के लिए हम सब का खाने एक साथ चप्रासी लाता था जाकर होटल से खाना लाता था खाना लाने के साथ साथ वो एक पैकेट लाता था खाना हम सब के हाथ में हम सब के सामने टेबल पर रख दिया जाता था वो पैकेट एक अध्यापक को दे देता था एक बार जिग्यासा के कारेंट मुझे समझ में यह कि पैकेट क्या है जिग्यासा के कारेंट मैंने एक अध्यापक से पूछा कि वो खाने के साथ साथ एक पैकेट लाता है एक दम से अध्यापक ने का कि जॉंसन सर देखे आप उसके बारे में ना पूछें तो अच्छा है आप जैसा व्यक्ति इस तरह के करम नहीं करता है और इसलिए आप समझ नहीं सकते और नहीं हम आपको बताना चाहते हैं कि क्या है लगबग दो साल वहां काम करने के बाद मुझे बात समझ में आई कि वो चपरासी सामने जाकर ना केवल खाने का सामान लाता था वहां एक शराब की दुकान थी वहां से शराब की बोतल खरीद के लाता था बहुत ही चुपके वो अध्यापकों को दे देते था ये लोग क्या करते थे कि हाँ खाईए सर खाईए सर खाईए सर महां पर equipment वगरा देख लीजिए मैं उठके जाता था उसके बाद ये लोग बैठके पीना पिलाने का काम करते थे मैंने उनको कभी नहीं बताया था कि देखिए मैं ना तो पीता हूं ना पिलाता हूं उनको कैसे ये बात समझ में आ गई मेरी बातचित से ही उनको ये बात समझ में आ गई कि मैं एक नव जीवन नया जीवन पाया हुआ व्यक्ति हूं और इसलिए उन्होंने अपने आप मुझसे ही उम्मीद की कि जिस तरह से वो बोलते हैं मैं नहीं बोलूँगा जिस तरह से वो करम करते हैं मैंने ही करूंगा और इसलिए मुझे आदर और इज़त देने के लिए वो जो करम करते थे मुझसे छुपा कर करते थे और मुझे उन्हेंने कभी नहीं बताया वो तो चपरासी एक बार बोल गया इसलिए तब मुझे पता चली कि अच्छा तो ये कांड होता है मेरे पीछे मैंने भी का कि ठीक है अच्छा है मुझे से चुपा कर रखा लेकिन अब चुँकी मुझे पता चल गई है इसलिए मैं कोशिश करूँगा कि तुम लोग ये छोड़ दो मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूं जब हमको एक पोजिशन दिया जाता है जब हमको एक ओहदा दिया जाता है जब हमको सामन्य से उंचे पोजिशन बर रख दिया जाता है तो हमसे ये उम्मीद की जाती है कि उसके अनुसार हम यवहार करेंगे इसलिए आज यहां पर प्रभू के वचन को जो भाई और बहन लोग सुन रहे हैं उन मेंसे जितने लोगों ने प्रभू ईशु को मुक्ति दाता की रूप में अल्ड़ी ग्रहन कर लिया है उन भाईयों को उन बहनों को मैं दुबारा याब दिलाना चाहता हूँ कि प्रभू ईशु के द्वारा विश्वास के द्वारा आप धर्मी ठराएगे और इसलिए आपकी जिम्मेदारी है कि इस संसार में आपका जीवन ऐसा हो जो एक धर्मी व्यक्ती के लिए उचित है आपका सोचना इस तरह का होना चाहिए आपकी वानी इस तरह की होनी चाहिए आपके कर्म इस तरह के होने चाहिए आप पूछेंगे कि ये दिन नहीं हुआ तो हम बाद में विस्तार से देखेंगे लेकिन मैं अभी सिर्फ इतना ही आप दिलाना चाहता हूँ कि एक पिता जो अपने बच्चों से स्नेह करता है वो पिता जरूरत पढ़ने पर बच्चों को सजा देता है कई बार कड़ी सजा देता है दर्द होता है बच्चों को आत्मी जीवन में भी मुझसे और आपसे जिन्हों ने उस नई जीवन को पाया है जो विश्वास से धर्मी ठराएगे हैं यदि उन लोगों का जीवन एक धर्मी व्यक्ती के लिए उचित नहीं है तो प्रभू सजा देंगे और कई बार बहुत कड़ी सजा देंगे उस सजा से डर्ग कर पवित्र जीवन बिताने के बदले प्रभू से हमारा जो सने है उसने के कारण पवित्र जीवन बिताना मुझे और आपको सीख लेना चाहिए लेकिन इसके साथ एक तीसरी बात मैं बताना चाहता हूँ और वो तीसरी बात ये है कि प्रभू के बचन को आज शाम को जो लोग सुन रहे हैं इन में से शायद कई भाई और बहन ऐसे हैं जिनों ने आज तक प्रभू ईशु को मुक्तिदाता की रूप में ग्रहन नहीं किया है ऐसा कोई भाई या बहन इस सभा में उपस्ती थे तो मैं आपसे कहना चाहता हूँ मेरी प्री भाई मेरी प्री बहन जब प्रभू आपके सामने रास्ता खोल कर रास्ता तयार करके आपको ये नए जीवन देने के लिए रिडी तयार बैठे हुए है तो उस नए जीवन को प्राप्त ना करने के लिए आपके पास क्या बहना है जब कोई दे रहा है आपको और आप बिना लिये हुए वहाँ खड़े है तो देने की गलती देने वाले की गलती नहीं है दाता तयार है लेंदार नहीं ले रहा है यदि इस सभा में ऐसी कोई बहन या ऐसा कोई भाई है जिसने प्रभु ईशु के द्वारा ये नए जीवन नहीं पाया है तो उस नए जीवन को पाए बिना इस हौल से बाहर न जाए ये मेरा अनुरोध है उसके बारे में चार वाकिया और मैं आपको बताना चाहता हूँ मनिश पापी है अपने स्वेम के कर्मों के द्वारा मनिश अपने आपको बचा नहीं सकता है लेकिन उस पापी मनिश को नया जीवन देने के लिए प्रभु ईशु ने सूली पर अपने जीवन बिलिदान किया था और इस कारण चौखी बात प्रभु ईशु को जो अपने मुक्तिदाता के रूप में ग्रहन करेगा उसको प्रभु ये नया जीवन दान स्वरू शाष्वत जीवन दान के रूप में देंगे आपने पाया है क्या नहीं पाया है तो क्या एक्स्क्यूज है क्या बहना है क्यों नहीं पाया यदि ये विशे समझ में नहीं आया और इस कारण आपने इसे नहीं पाया हो तो यहां कितने ही भाई और कितनी ही बहने बेठे हैं जो आपको ये विशे विस्तार से समज़ेने के लिए इसलिए तो यहां आए हैं विस्तार से समझाएंगे इन बातों को उनसे पूछ लीजिए जरह डीचल में विस्तार से समझ लीजिए प्रभू को मुक्तिदाता की रूप में ग्रहन करके ही इस हौल से जाए आज मैंने तीन बातें आपको बताई थी वो तीन बातें मैं फिर से याद दिलाना चाहता हूँ एक पापी व्यक्ति को छमा दी जा सकती है उसको निश्पाप डिकलर नहीं किया जा सकता लेकिन प्रभू की दया है कि प्रभू ने जब हम छमा पाते हैं उस समय प्रभू हमको प्रभू ईश्प के साथ एक जुट कर देते हैं और इसलिए प्रभू ईश्प की धार्मिक्ता मेरे और आप के जीवन में देखते हैं और प्रभू डिकलेर करते हैं कि ये मेरा बच्चा ना केवल उसको मैंने पाप की छमा दी है बलकि उसको धर्मी भी ठहरा दिया है ये है विश्वास से धर्मी ठहराया जाना दूसरी बात ये कोई छूटी बात नहीं है ये मनिश के लिए संभव बात है लेकिन प्रभू ने जब ये एक गिफ्ट के रूप में एक तोहफे के रूप में हमको दिया है तो प्रभू पलट कर हमसे ये उमीद करते हैं कि मेरा और आपका जीवन उस धर्मी जीवन के अनिसा होगा हम जो सोचते हैं हम जो बोलते हैं हम जो करते हैं इन सब बातों में एक धर्मी व्यक्ति के समाने बेभार करना जरूरी है पवित्रात्मा की ताकत पवित्रात्मा की शक्ति उसके लिए जीवन के हर दिन हर च्छंड हमको उपलब्द है तीसरी बात यदि कोई भाई य या ऐसी है जिसने इस नए जीवन को नहीं पाया है तो उसके बारे में हम से जरा डीटल में पूछ लें विस्तार से पूछ लें उसको पा लें उसके बाद ही सवा से जाएं प्रभू ने आज इस तरह से जो मौका दिया है उसके लिए मैं प्रभू को धन्यवाद देता हूँ मैं प्रबु का शुक्र गुजार हूँ पचास हफ़ते हमने एक साथ बिताए उसको याद करने के लिए सबसे अच्छा क्या है और लोगों को गुला कर यहां लाएं मैं एक पर्चा प्रिंट करके लाया हूँ आपके सामने रखे दूँगा यह दो बंडल है इसमें से जितने पर्चे चाहिए उसको निकाल दीजे इसमें इस मीटिंग की सारी जानकारी और इस जग़ पहुँचने के लिए जो नक्षा है पूरा डीटेल दिया हुआ है यह अपने मित्रों को दीजे नहीं आएं कोई बात नहीं है लेकिन यदि आपने इन्वाइट नहीं किया तो आपकी गलती है मेरी गलती है जितने पर्चे चाहिए आज मैं बीस एक लाया हूँ यदि आप कहें कि मुझे अगले हफते पचास चाहिए तो आपको पचास चाहिए मैं आपको साट लाके दूगा यहां कोई सीमा नहीं है कोई नहीं है लेकिन जस्त बताईए कि इतने चाहिए ये ले जाईए अपने मित्रों को दीजे उनका स्वागत कीजे नहीं आए जैसा मैं नहीं आए कोई बात नहीं है लेकिन उन तक ये संदेश पहुंचाना यानि मंत्रन देना, ये मेरे और आग की जिम्मेदारी है, इस जिम्मेदारी को भी पूर्ण करने के लिए प्रभू हमारी मदद करें, एक बार और आज जितने लोग आए हैं, उन सब का मैं स्वागत भी करता हूँ, आपने संदेश सुना, उसके लिए शुक्रिया अदा करता सब को जै मसी की. आप से परमेशर को क्या कहना चाहता है, वो बता दिया, वो सर्गल से बता दिया, लेकि एक सब्द मुझे लगता है, आप लोग को इतना पसंद नहीं हुआ, लगता है, क्योंकि वो बार बार बता है के पाभी है, पाभी है, हर आत्मी पाभी है, परमेशर सोच से बता है, का महिमा तोड़ दिया वो तोड़ दिया आत्मी को अनंदकाल जीवन किदर पाएगा सुर्क नहीं तो नहीं एक बाद आज नहीं तो कल हर आत्मी यह दुनिया से जाना जेरो रहे मृत्यों से यह होएगा लेकि मृत्यों के बाद अपने जीवन किदर जाएगा कभी सोचा अगर नहीं सोचा तो एक उधार में बताना चाहता है एक केरल है एक के से लिडर के नाम किजसा है कि वो नह viewer कंद जादा इसके लिए हमेरे गर में दू नहीं अगे हो ईक नारियल म満 करें बहुत नारियल कपर्ड में बहुत नारियल होता है दूसरा में एक भी नहीं हो लेकिन वो बुलाते है नारियल कपर्ड नारिल हो नहो उनका नाम नारिल मैं बताना चाहता है कि आप लोग कोई लोग पाप करके पाभी नहीं हो लेकिन पाभी है इसके लिए पाप करता है कोई आत्मी लोग जूट बोलता है कोई आत्मी लोग सरब पीता है ऐसे ऐसे बुद्ध गलक करता है कोई आत्मी लोग कुछ कुछ नहीं करता है, कुछ खरब कुछ जूटने बोलता है, कुछ खरब बात नहीं करता है, लेकिन उनको भी परमेशर बोलता है एक पाब्यात्मी, ये पाब्यात्मी सुद्धी होने के लिए एक ही विवस्ता है, वो उसने बताया, परमेशर आपको प्रेम करके एक जगत में आया आपका बारे में मेरे बारे में सूली पर बेलिदान कर दिया मारा गया गाड़ा हुआ तीसरा दिन जी सूर गया अब इसूर में रहता है फाबी वो अत्मी को सुध होने के लिए उसका रेक्ट बखा दिया यह किसी आत्मी यह रख को उपर विश्वात करेगा ओधनश्टन नहीं होएगा परंदु अनंदकाल जिवन पाएगा यही विवस्ता है परमेशर यह विवस्ता आपको स्विगार पर नहीं कर सकता है स्विगर करें तो आप कुशी से आगए दिने के लिए भाटमेशर शखद हरके अब इस सभा समफ करने का जेलोड पे यह आगड में सभाया इसके लिए प्रात्ना करेगा बाएगअ ब्रमासा के प्रात्ना में शोखद हरके अज विष्ज प्रभू का दिन है और इस मंदिली में हम सब एकटे हुए हैं लेकिंश सबसे आनन हुआ तो सर्ग में आनन हुआ वो परमेशर पिता जो सर्ग में है और सर्ग में असेंख दूद लोग हैं आज आनन के हैं हम प्रभु इश्यू जो परमिसर का एक लोटा पुत्र है, उसके नाम में एकटे हुआ है, इसलिए सर्गदोतों में आज भारी अनन्द हुआ है, इसलिए हम विसे धनवाद देते हैं, प्यारे मित्रों, आज हम अपने सरुप और परमिसर का सरुप को जानना जोरी है, इस सं दूल में हो जाएंगे, लेकिन हमारा जो आत्मा ब्रकृत्पव है, वो नास्त ना होने के लिए अपने पुत्रों को इस संसार में हमारे उधार के लिए भेजा है, इसलिए हमको ओही है एक बेनिफिट, जो लाब है, जो हम विस्वास करें, विस्वास कैसे आएगा, जो अ आज भाई, अपने दासों के द्वार मुक्से बचन सुना, किसी ने कभी, सबने पाप क्या है, पर्मेशर के महिवां से बंचीत है, महिवां बंचीत मतलब क्या है, आनन्द जिवान, सासत जिवान से हम बचीत है, अनन्द, पर्मेशर जो अनन्द है, अनाधिकल से अनन्द लिए भान ब्यक्ति हैं, इसलिए हम पर्मिशर शरुप को वो अपने शरुप को जानें, इसलिए हम प्रमिशर पिता से बिंडि करके सभाव अंत करेंगे, दूआ करेंगे, है हमारे सर गये पिता हम आपको धनवाद देते हैं कि प्रहु, आज जो आपके नाम में पिता, जो आपके निकटता में अधिक आए और आपको विश्व को जाने अपने विश्व को जाने आप उनके सुष्टी करता है प्रहू वो आप आपके बैचे हैं वो अपने को पिता को समझने पाएं पिता के निकट आएं प्रहू से हर एक ब्यक्ति को जीवन में ग्यान दे हे पवित्र पिता जिनों में इस संसार में जिनों में भटके हुएं प्रभु जो लोग आपके निकटा में नहीं हैं आपको नहीं जानते हैं अपने को नहीं जानते हैं सबको द्वार अपने को खोल दे प्रभु प्रभु इस सावा के द्वारा प्रभु आपका धना बात हो आप जितने भी भाई बैना हैं प्रभु सबको आपने अनुगरह से आसित परदान करें प्रभु अने दिनों में अभी बहुत साथ से खोई ही आत्मा आपके निगट नम आए इस पर का अनुगरह परदान करें प्रहु आज सारे महीमा आदर गोरव आपको देते हुए इसु नासे नाम से जुआ मंगते हैं आमें